Stranger thing के लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि बिली ने वॉइड के अंदर जाके एल को ढूंढ लिया था और एल जब वॉइड से बाहर निकली तो बहुत बुरी तरीके से डरी हुई थी। इसी के साथ जो सारे लोग फ्लैट के अंदर बदले हुए थे, यानी कि इन्फेक्टेड हो रखे थे, वो सभी लोग एक मॉन्स्टर के अंदर बदल चुके थे और ये मॉन्स्टर हद से ज्यादा बड़ा हो चुका था। इसी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर सेवन की शुरुआत होती है। जैसा कि हम सभी को पता था कि लैरी ने एक पार्टी देने का वादा किया था ताकि वो हॉकिंस में रहने वाले हर एक इंसान का वोट वापस से ले सके। वो फोर्थ ऑफ जुलाई को एक पार्टी ऑर्गेनाइज करता है जहाँ का माहौल बहुत ही अच्छा था। ये एक फेयर जैसा था जहाँ पर शहर का हर एक मेंबर एंजॉय कर रहा था। लैरी के अनाउंसमेंट के साथ में ही यहाँ पे म्यूजिक बजने लगती है और लोग यहाँ पे फायरवर्क्स का वेट करने लगते हैं, यानी कि एक शानदार आतिशबाजी का। हम यहाँ पे माइक के मॉम और डैड को देखते हैं और साथ ही माइक की छोटी बहन भी यहाँ बैठी थी जो कि सामने हिलते हुए पेड़ों को देख रही थी और पहचान जाती है कि शायद वहाँ पे कुछ न कुछ तो जरूर है। लेकिन माइक की मॉम कहती है कि तुम्हें शायद ऊपर की तरफ देखना चाहिए, नजारा वहाँ ज्यादा सुंदर है। असल के अंदर ये माइंड फ्लेयर था जो कि आगे बढ़ता जा रहा था और वो आगे बढ़ता हुआ पहुँच चुका था एल के उसी घर पे जहाँ हॉपर उसे रखता था। यहाँ हम एल को देखते हैं जो कि अपने सारे दोस्तों को बताती है कि आखिर उसने वॉइड के अंदर क्या देखा है। एल बताती है कि वो लोगों को फ्लैट करने के साथ में लोगों को नुकसान तो पहुंचाएगा, लेकिन उसका मेन काम मेरे लिए ही है, वो मुझे मारना चाहता है। इसी कारण उसने इस दुनिया में आके इतनी बड़ी आर्मी बनाई है। वो सबसे पहले मुझे मारेगा और उसके बाद में सभी लोगों को मार डालेगा। सभी को बाहर से फटाके की आवाजें आने लगती है। बच्चों को लगता है कि शायद फोर्थ ऑफ जुलाई का प्रोग्राम चालू हो चुका है, लेकिन तभी नैन्सी एल से पूछती कि क्या वॉइड के अंदर बिली भी तुम्हारे पास आया था और उसने तुम्हें इसी घर के अंदर देखा था? तो एल कहती है कि हाँ, बिली ने मुझे यहीं देखा था। नैन्सी पहचान जाती है कि ये आवाज और किसी की नहीं बल्कि माइंड फ्लेयर की है, यानी कि बिली के अंदर जो माइंड फ्लेयर है उसने ये पता लगा लिया है कि एल इस टाइम कहाँ पर है और बिली ने माइंड फ्लेयर को बता दिया है। इसका मतलब है कि वो माइंड फ्लेयर यहाँ पे एल को मारने के लिए आने वाला है। इस चीज का एहसास माइक को भी हो चुका था। ये लोग बाहर जाके देखते हैं तभी अपने आंखों के सामने बहुत बड़े मॉन्स्टर को अपनी तरफ आता हुआ देखते हैं। इसी के साथ सीन शिफ्ट होता है डस्टिन, स्टीव, रॉबिन और एरिका पे। यहाँ स्टीव और रॉबिन की तो ड्रग के नशे के कारण काफी ज्यादा हालत खराब थी। इसी कारण डस्टिन और एरिका गाड़ी चला रहे थे और वहाँ से भागने की कोशिश करते हैं। वापस से उसी लिफ्ट के अंदर बैठते हैं और एक कार्ड के थ्रू ऊपर की तरफ पहुंच जाते हैं। डस्टिन और एरिका को समझ में नहीं आता कि आखिर स्टीव और रॉबिन को हुआ क्या है, ये दोनों इतना हंस क्यों रहे हैं। वापस से मॉल में आने के बाद ये लोग उसी कमरे से बाहर निकलते हैं जिस कमरे से इन लोगों ने एंटर किया था, लेकिन इनके पीछे रशियन की पूरी टीम लगी हुई थी, इसी कारण इन्हें छुपना भी था। यहाँ वापस से सीन घर पे शिफ्ट होता है जहाँ पे सारे बच्चों ने दरवाजे बंद कर लिए थे, खिड़कियों को भी पैक कर दिया था और अपने हाथ में कुछ वेपन्स लेके खड़े हो जाते हैं। एकदम से हर तरफ सन्नाटा हो जाता है, लेकिन ये तूफान के आने से पहले का सन्नाटा था। तभी वहाँ पे एक बहुत बड़ी आम निकलती है जिसके ऊपर जॉनथन अटैक करने लगता है। नैन्सी उसे बचाने के लिए उसके ऊपर शूट करती जाती है, लेकिन नैन्सी की गोलियां खत्म होने पे वो आम अब नैन्सी के पीछे पड़ जाती और नैन्सी को पकड़ने ही वाली थी कि तभी एल आती है और अपनी पावर से उस आम को रोकने की कोशिश करती है, लेकिन तभी दूसरी तरफ से वापस से एक और बहुत बड़ी आम निकलती है। एल यहाँ पे लेफ्ट और राइट दोनों हैंड से पूरी पावर लगा के उस आम को रोकने की कोशिश करती है, और एक बार झटका देके उस आर्म को तोड़ देती है। लेकिन तभी घर के ऊपर रूफ को तोड़ती हुई एक आर्म नीचे आती है और वो रूट एल का पैर पकड़ लेती है और उसे अपने साथ ही ऊपर लेके जाने लगती है। सारे बच्चे एल का हाथ पकड़ लेते हैं और उसे रोकने की कोशिश करते हैं। इतनी देर में वापस से नैन्सी बुलेट को रिफिल करती है और मारने की कोशिश करती है। तब हम यहाँ पर उस मॉन्स्टर का फेस देखते हैं जो कि बहुत ही ज्यादा हॉरिबल था। एक के बाद एक के बाद कई सारी लेयर्स जिसमें कई सारे दांत थे और उनमें से निकलने वाले मुंह और उनके अंदर भी काफी सारी आर्म्स थी। तब यहाँ पे ल्यूकस अपने हाथ में एक कुल्हाड़ी लेता है और बार बार में उसी आर्म के ऊपर अटैक करने लगता है। आखिर के अंदर वो अटैक पूरी तरीके से टूट जाती है, जिसके कारण एल नीचे गिर जाती है। लेकिन अभी भी वो मॉन्स्टर हारा कहाँ था। तब एल वापस से खड़ी होती है, अपनी पूरी पावर्स को इकट्ठा करती है और माइंड फ्लेयर को दो हिस्सों में बांट देती है। इसी टाइम के बीच में एल का पैर भी इन्फेक्टेड हो जाता है। बच्चे एल को लेके उस घर से बाहर की तरफ भागने लगते हैं। यहाँ डस्टिन, स्टीव और रॉबिन की ऐसी हालत देख के यहाँ डस्टिन को एक प्लान आता है। इसी कारण वो स्टीव और रॉबिन को लेके मूवी थिएटर के अंदर पहुंच जाता है। वो स्टीव और रॉबिन को एक तरफ बिठाता है और ऑर्डर देता है कि तुम्हें यहाँ से बिल्कुल नहीं हिलना है और एरिका के साथ बैठता है। एरिका यहाँ पे कहती है कि, कि वो रशियंस हमें यहाँ भी ढूंढ सकते हैं और किसी भी वक्त वो यहाँ पर आके हमें पकड़ लेंगे। डस्टिन कहता है कि मेरे पास उसके लिए भी प्लान है, अभी बस तुम चुपचाप बैठी रहो। और अब सीन यहाँ पे हॉपर, जॉयस, मरी और एलेक्सी पे शिफ्ट होता है। ये चारों एक साथ गाड़ी में बैठे थे जहाँ पे एलेक्सी अभी भी प्लान्स के बारे में बता रहा था कि कैसे इन लोगों को चाबी के साथ में एक साथ उस मशीन को बंद करना है, लेकिन वो चाबियां इन्हें एक लॉकर के अंदर मिलेगी और वो लॉकर एक इक्वेशन के कोड से खुल पाएगा। ये सारी बातें सुनकर जॉयस को बहुत इजी लगता है और उसे लगता है कि अगर वो बैकअप मंगा लेगी तो शायद ये सारी चीजें जल्द ही सॉल्व हो जाएगी। हॉपर एकदम से भड़क जाता है और कहता है कि जिस हिसाब से तुमने डॉक्टर ओन्स के लोगों से बात करी है तो वो कभी भी अपना बैकअप नहीं भेजेंगे, तुम हमेशा खुद को इतना स्मार्ट नहीं समझ सकती। ये चीज सुन के जॉयस भी भड़क जाती है कि मैं ये सारे काम कर सकती हूँ और अगर वो बैकअप नहीं भेजेंगे तो भी मैं काम कर ही लूंगी। देखते ही देखते इन दोनों की बहस बढ़ जाती है और ये सारी बातें सुन के मुरी भड़क जाता है और इन दोनों को समझाने लगता है कि तुम दोनों अपनी बकवास बंद करो, तुम दोनों को एक साथ कहीं डेट पे जाना चाहिए, तुम दोनों एक दूसरे को पसंद करते हो लेकिन दोनों एक दूसरे से आर्ग्यूमेंट करते जा रहे हो, तुम दोनों की बकवासें बढ़ती जा रही है, मुरी और एलेक्सी का दिमाग खराब होता जा रहा है, इसी कारण तुम दोनों को चुप हो जाना चाहिए। यहाँ पे जॉयस और हॉपर दोनों को लुक्स देने लगते हैं, मानो कि जैसे वो कुछ जानते ही नहीं है कि ये दोनों एक दूसरे को पसंद नहीं करते। इसी कारण मुरी और एलेक्सी दोनों हंसने लग जाते हैं। यहाँ पर सारे बच्चे एल को लेके एक छोटे से मॉल के अंदर पहुंचते हैं और उसे वहाँ पे बिठा देते हैं क्योंकि एल का पैर काफी ज्यादा इन्फेक्टेड था और माइक को फर्स्ट एड करना भी नहीं आता था। तब मैक्स यहाँ पे फर्स्ट एड के बारे में बताती है कि उसे क्या क्या चीजों की जरूरत है। उसी टाइम यहाँ पे नैन्सी और जॉन भी आपस में बात करते हैं कि जिस टाइम इन दोनों को एक दूसरे की जरूरत थी, अच्छा हुआ ये दोनों एक दूसरे को मिल गए। यहाँ पे ल्यूकस पहले तो माइक से माफी मांगता है कि उसने माइक के साथ में अच्छा बर्ताव नहीं किया, लेकिन माइक कहता है कि शायद इस टाइम पे हमें फिर से इस मॉन्स्टर को खत्म करने के बारे में सोचना चाहिए। ल्यूकस को वहाँ पे तभी एक फायरवर्क का स्टॉल मिलता है। इसका मतलब था कि काफी सारे फटाके। माइक को समझ नहीं आता कि आखिर ल्यूकस ये बात क्यों कर रहा है। तब यहाँ ल्यूकस समझाता है कि इस एक बॉम्ब के अंदर काफी सारा बारूद है, अगर हम एक साथ पांच बॉम्ब लेते हैं तो ये एक डायनामाइट से बिल्कुल भी कम नहीं है। हो सकता है कि ये बॉम्ब हमारी मदद करे और हम उस माइंड फ्लेयर को इससे उड़ा भी सकते हैं। यहाँ पर माइक भी एल के साथ बैठी थी और ये दोनों आपस में बात करने लगते हैं।
असल के अंदर माइक एल के साथ अब कुछ अलग बिहेव करने लगा था और ये चीजें एल को भी समझ में आ रही थी, लेकिन तभी इन लोगों का वॉकी टॉकी स्टार्ट हो जाता है। असल के अंदर कॉल यहाँ पे डस्टिन कर रहा था और वो अपने दोस्तों की मदद मांगता है कि यहाँ पे कोड रेड है, हमारे पीछे रशियंस की पुलिस पड़ी है, हम यहाँ पर एक लैब के अंदर गए थे जहाँ पे दूसरी दुनिया का दरवाजा खुला हुआ है और भी बहुत सारी चीजें। माइक को नेटवर्क नहीं आने के कारण कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा था, उसे बस कोड रेड ही सुनाई दे रहा था और तभी नेटवर्क चले जाते हैं। इतनी देर में जब डस्टिन और एरिका साइड में देखते हैं तो स्टीव और रॉबिन वहाँ पे नहीं दिखाई देते हैं। स्टीव और रॉबिन वहाँ से हंसते हुए चले जाते हैं। ड्रग का असर इतना ज्यादा था कि ये दोनों अपना होश खो देते हैं और तबीयत खराब होने के कारण सीधा वॉशरूम में वॉमिट करने के लिए भागते हैं। यहाँ अब जॉयस और हॉपर ने तय किया था कि ये दोनों लैब में उस मशीन को बंद करने से पहले बच्चों को लेने के लिए जाएंगे। इसी कारण ये चारों फेयर में पहुंच जाते हैं। हॉपर यहाँ पे मरी और एलेक्सी को कार में रहने के लिए बोलता है और कहता है कि यहाँ से बिल्कुल भी हिलना मत, लेकिन तभी वहाँ पे लैरी हॉपर को देख लेता है और वो वापस से रशियन सोल्जर को इन्फॉर्म कर देता है। यहाँ पे एल वॉइड में जाने की कोशिश करती है और इसी के साथ बिली को ढूंढ सके कि ये लोग कहाँ पर है, लेकिन इस टाइम पे एल ऐसा नहीं कर पा रही थी। आपस में सारे बच्चे बात करते जा रहे थे, इसी कारण एल कॉन्सेंट्रेशन नहीं लगा पा रही थी। तभी ये सारे उठ के एक साथ में ही साइड में आ जाते हैं ताकि एल अच्छे से ध्यान लगा पाए और उसके बाद में एल का फर्स्ट एड करने के बाद ये लोग उस मॉल को छोड़ के वहाँ से चले जाते हैं। लेकिन वहाँ पे एल का काफी सारा ब्लड गिरा हुआ था और साथ ही साथ फर्स्ट एड की काफी सारी पट्टियां भी गिरी हुई थी। वही ब्लड अभी भी इन्फेक्टेड था और उसके अंदर भी एक ऐसा छोटा सा पार्टिकल था जो कि उस मॉन्स्टर के जैसा था। हम यहाँ स्टीव और रॉबिन को देखते हैं जो कि काफी सारी वॉमिट कर चुके थे, इसी कारण ड्रग का असर भी थोड़ा थोड़ा खत्म होने लगा था, लेकिन दिमाग पे जो असर था वो अभी तक पूरी तरीके से खत्म नहीं हुआ था। रॉबिन यहाँ स्टीव से पूछने लगती है कि आखिर आप तुम किसको पसंद करते हो, क्या तुमने कभी किसी से सच्चा प्यार किया है? तब यहाँ पे स्टीव नैन्सी के बारे में बताता है, लेकिन साथ ही ये भी बोलता है कि अब वो उससे प्यार नहीं करता है, उन दोनों के बीच बहुत ज्यादा मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई है और अब वो किसी और को पसंद करता है। तब रॉबिन पूछती है कि आज के टाइम में तुम किसको पसंद करते हो? स्टीव यहाँ पे बताता है एक आइसक्रीम पार्लर वाली लड़की जो कि रशियंस के कोड को क्रैक कर देती है, हॉकिंस के लैब के अंदर पहुंचती है, रशियंस के साथ में फाइट करती है और वो हर समय मेरे साथ है। ये सारी बातें सुन के रॉबिन पता लगा चुकी थी कि स्टीव उसकी खुद की बात कर रहा है, लेकिन रॉबिन बिल्कुल चुप थी। स्टीव रॉबिन को पूछता है कि आखिर तुम चुप क्यों हो, और वो दूसरी साइड में चला जाता है रॉबिन के पास में। तब यहाँ पे रॉबिन स्टीव को बताने लगती है कि मुझे समझ में आ रहा है कि तुम किसके लिए बात कर रहे हो, लेकिन असल में बात कुछ और है। क्या तुम्हें मालूम है कि मैं हमेशा तुम पे गुस्सा किया करती थी, लेकिन उस गुस्से का कारण तुम जानते हो? तुम जिस लड़की के पास बैठा करते थे मैं उस लड़की को पसंद करती थी और वो लड़की तुम्हें पसंद किया करती थी। ये बात सुनते ही स्टीव को समझ में आ जाता है कि रॉबिन असल के अंदर लड़कियों को पसंद किया करती है, उसकी चॉइस लड़के नहीं है। और आज तक रॉबिन स्टीव को इसलिए नहीं पसंद किया करती थी क्योंकि जिस लड़की को रॉबिन खुद पसंद करती थी वो लड़की रॉबिन की तरफ देखती भी नहीं थी। उस लड़की का सारा फोकस स्टीव की तरफ था और आज भी रॉबिन लड़कियों को ही पसंद करती है, यानी कि स्टीव का कोई चांस नहीं है। वो रॉबिन के साथ रहने के बावजूद भी रॉबिन को नहीं पसंद कर सकता और एज अ फ्रेंड ही उसके साथ रहना पड़ेगा। यानी कि ना तो स्टीव को नैन्सी मिली और ना ही रॉबिन मिली। इसी कारण ये जोर जोर से हंसने लगते हैं और तभी यहाँ पे डस्टिन और एरिका आते हैं। डस्टिन यहाँ पे बहुत गुस्सा करता है कि जब तुम लोगों को मना किया गया था तो फिर तुम दोनों इधर उधर घूम क्यों रहे हो।
यहाँ पे बिली ने एल को पहले ही महसूस कर लिया था और अब बिली उसी मॉल के अंदर पहुंच जाता है जहाँ पर पहले एल थी और साथ ही साथ उस ब्लड को भी टच करता है जो कि एल के पैर से निकला था। और अब बिली को एल के बारे में सब कुछ पता लगने लगता है कि इस टाइम पे एल कहाँ पर होगी। हम यहाँ पर फिर से उसी फेयर के अंदर पहुँच जाते हैं जहाँ पे काफी देर से हॉपर और जॉयस नहीं मिले थे। एलेक्सी यहाँ पर अभी भी उसी मशीन को बंद करने के बारे में मरी को समझाता है कि कैसे वो मशीन की चाबियां दो लोगों के ऊपर बेस्ड है। टू पीपल थ्योरी के अकॉर्डिंग दो लोगों को एक साथ ही उसे अगर चालू करना है तो एक साथ ही उसे बंद करना पड़ेगा और इसके साथ अगर उसे अगर बंद किया जाए तो उस टाइम उसके आसपास कोई भी नहीं रहना चाहिए, क्योंकि अगर वो ब्लास्ट हुई तो वहाँ पे कोई भी जिंदा नहीं बचेगा। ये सारी बातें मरी समझ तो रहा था, लेकिन फिर भी उसे एलेक्सी की बहुत जरूरत थी। वो उसे कहता है कि चलो अब हम भी हमारा माइंड फ्रेश करने के लिए थोड़ा घूम आते हैं। यहाँ पर एलेक्सी जो कि एक साइंटिस्ट था और जो कि रशियन बोलता था, वो बहुत ही स्वीट लग रहा था। एक ऐसा पर्सन जिसकी लैंग्वेज नहीं समझ आने पे भी वो पॉजिटिव इंसान ही था। एलेक्सी इस मेले को एंजॉय करना चाहता था क्योंकि आज से पहले उसने अमेरिकी चीजों को कभी नहीं देखा है। इसी कारण मरी उस पूरे फेयर की हर एक गेम के अलग अलग टिकट परचेस करके एलेक्सी को दे देता है और कहता है कि मैं तुम्हारे लिए खाने के लिए लेकर आता हूँ, तुम यहाँ पे बस एंजॉय करो। एलेक्सी भी यहाँ बच्चों के गेम्स को खेलना स्टार्ट कर देता है। यहाँ पे जॉयस और हॉपर पहुंच जाते हैं माइक के पेरेंट्स के पास में और उनसे पूछते हैं कि बच्चे कहाँ पर है। अब माइक की मॉम को तो पता ही नहीं था कि सारे बच्चे आखिर है कहाँ पर। वो बोलने लगती है कि वो लोग पहले डस्टिन के घर गए, फिर ल्यूकस के घर पे और अब पता नहीं कहाँ पर है। इस बात से जॉयस भड़क जाती है और तभी वहाँ पे वो बड़ा सा स्पिनर भी घूमना शुरू कर देता है। डस्टिन और एरिका स्टीव और रॉबिन को मिलकर फिर से उसी थिएटर के अंदर बिठा देते हैं। असल के अंदर डस्टिन का प्लान था कि जैसे ही मूवी खत्म होगी तो वो भीड़ के साथ में चारों के चारों बाहर निकल जाएंगे। ये प्लान पहले तो सबको अच्छा लगता है, लेकिन बाद में इन्हें पता चलता है कि चेकिंग एग्जिट पे अभी भी रशियंस के लोग खड़े हैं जो कि इन्हें देखते ही पहचान जाएंगे और होता भी वैसा ही है। रशियंस ने इन्हें देख लिया था, इसी कारण ये चारों स्लाइड से होते हुए नीचे की तरफ भाग जाते हैं। यहाँ पर एलेक्सी बड़े ही मजे कर रहा था, अच्छे खासे निशाने लगा के वो सॉफ्ट टॉयज भी जीत चुका था और खुशी खुशी मरी को दिखाने के लिए आ रहा था। लेकिन तब तक यहाँ पे रशियन सोल्जर पहुंच जाता है जो कि साइलेंट गन से एक ही बार में शूट करके एलेक्सी को वहीं पे मार देता है। गाइस सीरियसली ये डेथ बहुत अजीब थी, यानी कि एलेक्सी का ज्यादा रोल नहीं होते हुए भी वो एक बहुत स्पेशल कैरेक्टर था। मरी के पास आते ही उसे पता चलता है कि एलेक्सी मारा गया है। वो एलेक्सी को उठाता है और एक साइड में बिठाता है और मदद लेने के लिए भागता है। इतनी ही देर में उसे हॉपर और जॉयस दिखाई देते हैं, जहाँ पे मरी जोर जोर से चिल्लाने की कोशिश करता है और इन दोनों को बताने की कोशिश करता है कि यहाँ पे रशियंस के लोग हमें पकड़ने के लिए आने वाले हैं। हॉपर भी इधर उधर महसूस करता है कि कुछ लोग उसे देख रहे हैं। वो जॉयस को कहता है कि तुम मरी के पास में जाओ, इन रशियंस को तो मैं मजा चखाता हूँ। जिसके बाद हॉपर यहाँ पे फिर से एक गेम के अंदर पहुंच जाता है, जहाँ आगे जाने के बाद वो कई सारे रशियंस को मारता रहता है। जॉयस यहाँ पे एलेक्सी के पास थी और उसे वापस से होश में लाने की कोशिश करती है, लेकिन तब इन्हें पता चलता है कि एलेक्सी जिंदा नहीं बचा है। यहाँ हॉपर भी उन रशियन सोल्जर को बुरी तरीके से मारता है और आगे बढ़ता जाता है। अब जॉयस और मरी जाके कार लेने के लिए जाते हैं, लेकिन तभी वहाँ पे इन्हें लैरी दिखाई देता है जो कि जॉयस से बड़ी हंसी मजाक में बात करता है। जॉयस को इतना गुस्सा आता है कि वो जाके लैरी के सीधा मेन पॉइंट पे एक किक लगाती है। और दूसरी तरफ यहाँ पे वही रशियन सोल्जर जो कि हमेशा से इन लोगों के पीछे पड़ा था, वो एक मिरर रूम में पहुंच जाता है। हॉपर यहाँ पर पहले से ही गन लेके तैयार था और एक के बाद एक वो इस सोल्जर को शूट करके वहाँ से भागने लगता है और बाहर जाते ही उसे जॉयस और मरी मिलते हैं। लेकिन आगे जाने के बाद हॉपर को पता चलता है कि एलेक्सी जिंदा नहीं बचा। इस बात से सभी को दुख होता है। हॉपर ने यहाँ पर एक वॉकी टॉकी ले लिया था जिसके अंदर रशियन सोल्जर्स यहाँ पर एक मैसेज बता रहे थे कि बच्चे उन्हें मिल गए हैं मॉल के अंदर। ये बात जब मरी जॉयस और हॉपर को बताते हैं तो दोनों ही समझ जाते हैं कि ये उन्हीं के बच्चे हैं, उनके अलावा किसी और के बच्चे हो ही नहीं सकते हैं। यहाँ दूसरी तरफ मॉल के अंदर जो रशियंस उन मैसेजेस को भेज रहे थे, उन सोल्जर्स को भी पता था ये बच्चे कहाँ पर छुपे हैं। ये काउंटर के नीचे बैठे हुए थे और बस मरने के लिए तैयार ही थे। और उसी टाइम हम देखते हैं कि वहाँ पर विनर स्टेज पर एक कार रखी हुई थी जो कि अपने आप ही गोल गोल घूमने लगती है और आवाजें करने लगती है। और तभी वो कार उड़ती हुई आती है और सीधा इन सोल्जर्स पे जाके गिरती है और काफी दूर इन सोल्जर्स को ले जाती है। ऊपर देखने पे डस्टिन को पता चलता है कि उसके दोस्त उसकी मदद के लिए आ गए हैं। बस कोड रेड समझ के सारे दोस्त यहाँ पे मॉल में पहुंच चुके थे। वापस इन सभी का रीयूनियन होता है। किसी को समझ नहीं आता कि आखिर ये लोग एक साथ यहाँ पे पहुंचे कैसे हैं, लेकिन फिर भी एक बार गले मिलते हैं और एक दूसरे की बातें जल्दी जल्दी बोलना स्टार्ट करते हैं कि कौन किस सिचुएशन में से निकल कर आया है। और तभी वहाँ पे एल को काफी जोर से दर्द होने लगता है। दर्द के कारण वो जमीन पे गिर जाती है क्योंकि उसका पैर जो इंजर्ड हुआ था वो माइंड फ्लेयर की एक रूट से इंजर्ड हुआ था। दर्द के कारण एल जोर जोर से रोने लगती है और जब उसके फर्स्ट एड पट्टी को हटाया जाता है तो ये सब लोग देख के काफी ज्यादा चौंक जाते हैं क्योंकि वो पैर पूरी तरीके से इंजर्ड हो चुका था, उसमें से ब्लड निकल रहा था और वो पैर धीरे धीरे खराब होता जा रहा था क्योंकि उस मॉन्स्टर का एक छोटा सा पीस एल के पैर में ही रह गया था। और इसी के साथ गाइस ये शानदार एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। तो क्या एल पूरी तरीके से इन्फेक्टेड हो जाएगी या फिर ये सब लोग मिलके एल के पैर से उस पीस को बाहर निकाल लेंगे? गाइस काफी सारे सस्पेंस है जो कि हमें अगले एपिसोड में ही पता चलेंगे। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से सीजन थर्ड के लास्ट एपिसोड में। तब तक के लिए टाटा।